12 अगस्त सन 2022 आज का पंचांग, आज की तिथि, वार, नक्षत्र, योग, करण की संपूर्ण व विस्तृत जानकारी। नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हुआ हूं दैनिक पंचांग का कार्यक्रम लेकर के। दैनिक पंचांग 12 अगस्त सन 2022 आज की तिथि, वार, नक्षत्र, योग, करण की संपूर्ण व विस्तृत जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। आज का राहु काल का शुभ समय क्या रहेगा, अभिजीत मुहूर्त और गुलिक काल का शुभ समय क्या रहने वाला है, कौन सी दिशा में आज आपको यात्रा करने से बचना चाहिए, तमाम बातों की जानकारी भी हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं पंचांग शुरू करूं उससे पहले आपको बता दूं, आज धनिष्ठा और शतभिषा नक्षत्र रहेंगे। दोनों ही नक्षत्र पंचक के नक्षत्र हैं, तो आज पंचक का विचार अवश्य करें। पंचक में 5 कार्यों को करने से बचना चाहिए। पंचक में दक्षिण दिशा की ओर यात्रा नहीं करें। पंचक में घर की छत नहीं डालनी चाहिए। पंचक में घास और लकड़ी इकट्ठा नहीं करने चाहिए और पंचक में चारपाई बुनना, खरीदना, बेचना नहीं चाहिए। अंतिम संस्कार इत्यादि में पंचक विचार अवश्य करिएगा। चलिए आज का पंचांग बताते हैं आपको। श्रावण माह की आज 28 प्रविष्टा है। वर्षा ऋतु शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि के साथ सूर्यदेव उदय होंगे। पूर्णिमा तिथि 7:06 प्रातःकाल तक रहेगी और उसके बाद प्रतिपदा तिथि होगी। आज का वार शुक्रवार है। धनिष्ठा नक्षत्र 1:36 मध्यरात्रि तक रहेगा और उसके उपरांत शतभिषा नक्षत्र होगा। आज सौभाग्य योग 11:33 मध्यरात्रि तक और उसके बाद शोभन योग होगा। करण की बात करें, आज भवकरण 7:06 प्रातःकाल तक रहेगा और उसके बाद बालव करण होगा। राहु काल का शुभ समय आज 10:46 प्रातःकाल से लेकर के 12:26 मध्याह्न काल तक रहेगा। अभिजीत का शुभ मुहूर्त 12:01 से लेकर के 12:54 मध्याह्न काल तक का रहेगा और गुलिक काल का समय 7:27 प्रातः काल से लेकर के 9:07 प्रातः काल तक का रहने वाला है। किसी भी शुभ कार्य व नए कार्य को राहु काल में कभी भी शुरू न करें। अभिजीत मुहूर्त और गुलिक काल में सभी शुभ कार्य किए जाते हैं। अभिजीत मुहूर्त में धर्म, कर्म, पूजा पाठ, दान पुण्य के कार्यों को किया जाता है। गुलिक काल में यात्रा, व्यवसाय, नौकरी से संबंधित दैनिक दिनचर्या के कार्यों को करना चाहिए। ध्यान रखें, आज का जो शुद्ध अभिजीत मुहूर्त है 12:26 से लेकर के 12:54 तक का ही रहेगा। उससे पूर्व राहुकालीन अभिजीत मुहूर्त होगा। आज का दिशा शूल पश्चिम दिशा का है। आज पश्चिम दिशा में यात्रा करने से विशेष रूप से बचिएगा। यदि आप प्रतिदिन पश्चिम दिशा की ओर यात्रा करते हैं, नौकरी, व्यवसाय, कामकाज को लेकर के पश्चिम दिशा की ओर जाते हैं, तो आपको कोई उपाय करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन किसी खास काम से आवश्यक स्थिति में आज आप पश्चिम दिशा की ओर जा रहे हैं तो जौ का सेवन करने के बाद ही पश्चिम दिशा की ओर यात्रा करें। जब भी यात्रा के लिए घर से निकले उस समय देखें जिस भी नासिका छिद्र में से श्वास अच्छी तरह चल रहा, गतिमान स्थिति में हो, उसी तरफ के पैर का पहला कदम रख करके यात्रा शुरू करिएगा। निश्चित ही आपकी यात्रा सुखद व मंगलमय रहेगी। जिन दर्शकों का आज जन्मदिन है, आप सभी दर्शकों को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। परम पिता परमेश्वर आपको यश आयु कीर्ति प्रदान करें, यही हम प्रार्थना करते हैं। जन्मदिन पर पूजन अवश्य करें। जन्मदिन पर किया गया पूजन व क्रूर ग्रह का दान एक वर्ष तक लाभ देने का कार्य करता है, इसलिए जन्मदिन पर पूजन जरूर करिएगा। आप सभी का दिन शुभ हो, जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।